क्यों भैरव ने कुत्ते को अपना वाहन चुना? कुत्ते को भैरव का सेवक और वाहन माना जाता है। सभी भैरव मंदिर में और उनकी फोटो में भैरव के साथ कुत्ते के भी दर्शन होते हैं। भैरव मंदिर के करीब दिखने वाले कुत्तों की सेवा करने से काल भैरव प्रसन्न होते हैं और हर तरह के संकट से वो भक्त की रक्षा करते हैं। ये भी बहुत बार देखा गया है कि भैरव मंदिर में बहुत सारे कुत्ते होते हैं जो वहाँ आने वाले भक्तों के साथ प्रेम भाव रखते हैं। मान्यता ये भी है कि कुत्ते को प्रसन्न रखने से भूत प्रेत आत्माएं आपसे दूर रहती हैं। दोस्तों, काशी के काल भैरव मंदिर में एक चमत्कार हुआ था। वो चमत्कार काल भैरव की सवारी कुत्ते से ही जुड़ा है। दरअसल मुगलों की सेना ने जब उस मंदिर को तोड़ने के लिए रुख किया, तब सैकड़ों कुत्तों ने उन पर हमला कर दिया था। कुत्ता एक रहस्यमय प्राणी है, ये रहस्य को जानने वाला जीव है। हमने कभी ये तो नहीं सुना कि भैरव कुत्ते के ऊपर विराजमान है, पर ये जीव हमेशा उनके साथ दिखाई देता है। कुत्ता भूत प्रेत और आत्माओं को देखने की क्षमता रखता है और काल भैरव तो स्वयं ही भूत प्रेतों और आत्माओं की सबसे बड़ी सत्ता है। कुत्ता कई किलोमीटर तक की गंध सूंघ सकता है। ऐसे में मान्यता है कि यदि आप शनि की साढ़े साती से दुखी हैं तो इसको कम करने के लिए आपको ये अवश्य उपाय करना चाहिए। शनिवार के दिन एक रोटी में तेल लगाकर उसे आप काले कुत्ते को खिलाएं, इससे भगवान शनि प्रसन्न होंगे। दोस्तों, हमारे बुजुर्ग भी हमेशा कहते हैं कि घर में बनी रोटी तीन जीवों के लिए हमेशा निकालनी चाहिए। एक रोटी गाय की, एक कुत्ते की और एक कौवे की। इसका कारण है हमारे पितृ देवी देवता। भैरव के प्रिय कुत्ते की सेवा करने से आप काल भैरव को प्रसन्न कर सकते हैं। सुबह और शाम कुत्ते को एक रोटी जरूर दें, इससे राहु, शनि और भैरव प्रसन्न होती हैं।